सलाम अलेकुम दोस्तों आज की फोटोशाप CS6 के इस वीडियो में इस टीटोरियल में हम जो टूल देखने वाले हैं वो है पैन टूल तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इसका इंट्रोड़क्शन देदू के पैन टूल जो है वो हम सेलेक्शन के लिए यूज़ करते हैं इ श्यासा के हमने पहले टूल देखे ये डेकर तोल्वर के अंदर लेसों तूल पॉलिपशन तूल पॉलिगर तूल इसी थरह हमारे पास स्कुष्चन टूल था मैजिक वंडूल ये टूल हम पहले देख चुके हैं और इनका काम था पिक्चर के अंदर सेलेक्शन करना अगर आप आए तो आप देख सकते हैं कि pen tool है इसके अंदर मजीर है free form pen tool, add anchor point tool, delete anchor point tool और convert point tool तो हम इस सब देखेंगे जो इसमें main चीज है वो है पहली option यानि पहला tool pen tool तो दोस्तो इसका use देखने के लिए हम यहाँ पहले file open कर लेते हैं ताकि हम उसके उपर apply करके इसे देख सकें for example दोस्तों यह देखें मैंने यह image open कर ली अब मैं चाहता हो कि मैं इस तस्वीर का background चेंज कर दो तो सबसे बहले मैं देखें हैं इसके साथ काम करना बहुत ही असान है और फोटोशाप के अंदर selection के लिए यह quick selection के लिए हम सबसे ज़्यादा pen tool को ही यूज करते हैं जब आप भी इसके साथ काम करेंगे तो आप भी इसके फैन हो जाएंगे तो सबसे पहले यह देखें हमारे पास दो अप्शन आउपर एक शेप की और एक पाथ की अभी हम पाथ के उपर बात करते हैं यह खकी करसे लिए हम इसके सेलेक्शन के लिए हम इसे स्चाव करते हैं और आप पाथ करते हैं तो दूस्तों यह देखें हैं सुक्रीज़ की बहुत ही असान Atom gonna be just नरह स्के और एक पॉरिय एक को जें देखें इसके ऊग पाइड़ आप इसक कर सके अब कर दोस्तों एसके म Ob jam round कर सकते हैं मैं आपको close करके बताता हूं यह देखेहें कि यह धेखेया मैं यहांप़ एक और current लगाता हूं और मैं इसको round कर सकता हूं बस आपने इसको पकड़े रखना है और ढराब करते जा रहा है ठीक है यहहां पर एकुरेट मैं इसको यहां पर लाके छोड़ दूगा और अब यह देखें हमार पास तीन तरह की वाल पॉइंट बन गए यहां पर एक यह वाल पॉइंट करें अब वह उन्हें हमने अगर मैं इसको फॉर इंपल यह देहुं अगर नेक्स पॉइंट यहां पे लूँगा तो वो देखें गलत हो रहा है ठीक है अगर मैं चाहता हूँ कि यह मारा पॉइंट यह जो मीड वाला पॉइंट है यह हमें एजा नेक्स्ट पॉइंट मिल जाए तो मैं क्या करूंगा जस्ट ओप्शन में जाओंगा और लास्ट पे होगा कनवर्ट पॉइंट टूल मैं इसक के उपर लाके मैं जैसे क्लिक करूंगा तो आप देखिए जो दूसरे पॉइंट थे वो कुदबा कुद गाईब हो जाएंगे ठीक है और इसके साथ-साथ मैं इसको आल्ट का बटन दबार के भी इसको मैं यहां से खटम कर सकता हूँ ठीक है आल्ट का बटन दबाऊंगा और मैं ज़्झ स्क्जिए के ओपर कलिक करूँगा तो Id-वत-बकुद तोड़ा सा आपने इसको करना है देखे जिस तरह यह स्लेक्शन थी आप इसे यहां से राउंड करके कर सकते हैं ठीक है और इसी तरह आप पूरी सेलेक्शन यहां से कर सकते हैं यह अभी मैं आपको एक रफसा बता रहा हूँ आपने बड़े ही इसको प्यार से खुद सेलेक्शन कर लेनी है ठीक है? अब दोस्तों ठीक है? और इसके बाद आपने यहां पर आ रहा है यहां पर आपको पूरी सेलेक्शन करके पता दूँ ताकि आपको पता चले इसके बार यह देखें जब यह कलो जाएंगे तो आप यहां पर आगिल इसके अपर राइट कलीक करेंगे और यहां पर option देखें एक होगी Make Selection टीक है? Make Selection के अपर कलीक करेंगे आपको भी फीदर लेडिस, for example, मैं इसका 2 कर देता हूँ और यहां से OK कर दूँगा, तो यह मेरे पास एक selection बन गए, ठीक है और फीदर का मैं आपको बाद में बताता हूँ और इसके बाद मैं यहां से इडिट में जाके इसके मैं copy करके, और जैसे मैं control V करूँगा तो यह आप देखें, यहां पर इसकी एक लादा से layer बन गए अब मैं इसका पीछे से background भी change कर सकता हूँ for example, मैं यहां से एक new layer open करके इसको color fill कर देता हूँ, तो यह देखें, मैं इस तरह से कर सकता हूँ अगर आप इसे बड़े ही close करके, जूम करकर के, अगर इसे आप कट करेंगे तो आप बड़े ही अच्छे तरीगे से इसे perform कर सकते हैं ठीक है, यह तो था इसका काम तो pen tool के अंदर यह आप अगर देखें तो हमारे पास इसके अंदर options है, combine shape, subtract shape, intersect shape, exclude shape ठीक है, मैं core file open करता हूँ और उसके अंदर आपको इसका समझाने की कोशिश करता हूँ कि इनका क्या काम है और यह चीज़ें हम पहले देख चुके हैं, lasso tools वगएरा के अंदर add करना, intersect करना, इस तरह की चीज़ें इस तरह की चीज़ें अब यह क्या काम करेगी, देखें मैंने यहां से pen tool select किया, मैंने यह flag ठीक है, मैं flag को select कर लेता हूँ अभी मैं यहां से rough सा कर रहा हूँ, ठीक है उसके बाद मैं इसकी selection बना लेता हूँ, direct भी हम कर सकते हैं, control, enter करके यह देखें यह selection बनगी, control, enter करके, अब मैं यहां से move tool को पकड़ता हूँ, और इसको देखें, मैं जैसे ही move करूँगा, तो यह वला इस साब move हो गया, ठीक है और अगर मैं इसके अंदर कोई मजीद selection बनाऊंगा, अगर इसी जो मैंने selection पहले बनाई है, उसके अंदर कोई मजीद selection बनाऊंगा, तो अब यह क्या करेगा, अब वो दुबारा से हम देख गया है, मैं control, enter करता हूँ, यह selection मना ली, उसके बाद move tool को पकड़के, अब मैं करता हूँ, तो अब उसने क्या किया, जो मैंने अंदर selection मनाई थी, उसको exclude कर दिया, यानि उसको ignore कर दिया, इसको इगनोर कर दिया, दोस्तों इसमें आपको बदा चल गया, जो थी हमारे पास pen tool के अंदर एक option, exclude overlapping, ठीक है, उसके बाद हमारे पास next option है, यहां से हम देख ल अब यहां पर ले आँ, exclude को, ठीक है, अब यह add क्या काम करेगी, अगर for example, मैं यहां पे, यहां पे मैं कोई भी new selection बढ़ाऊंगा, तो यह देखें, ठीक है, उसके बाद मैं control enter करता हूँ, तो यह देखें, जो मैंने बाद में selection बढ़ाई थी, वो पहली selection के अंदर add हो गई ठीक है, और इसी तरह मारे पास जो next option है, इसी के अंदर वो है subtract from shape, अगर for example, मैं यहां पे देखें, एक लैदा से पहली shape बनी वी है, उसके अंदर एक लैदा से बनाने की कोशिश करूँगा, तो अब क्या होगा, अब मैं जैसे ही control enter दबाऊंगा, तो यह देखें, जो जि एक रहा गया है, उसे भी हम देख लेते हैं, वो कौन से है, वो है मारे पास intersects shape area, ठीक है, intersects है क्या मुदा है, जो इस selection का और जो बाद भी selection का हिसापन में combine करेगा, वो उसको selection बना देगा, for example, यह देखें, अब मैं control enter करता हूँ, तो यह देखें, सिर्फ यह वाला हिसा यानि कि इसने इसको intersect कर दिया, ठीक है, तो दोस्तों आपको इसमें चारों options का पता चल गया, लिफाल जो है, वो exclude overlapping shape है, ठीक है, उसके बाद हमारे पास, इसी के अंदर, इनी options के अंदर अगर आप देखें, तो हमारे पास है, performing pen, free form pen tool, free form pen tool क्या करेगा, यह जैसा कि इसक free काम करता है, जिस तरह हमारे पास, यहां पे था lesser tool, ठीक है, जिस तरह वो free काम कर रहा है, उस तरह यह देखें, मैं से select करता हूँ, free form pen tool, यह pen tool ही होगा, लेकिन यह देखें, यह देखें, यह freely काम कर रहा है, उसके बाद दोस्तों हमारे पास है, free form pen tool, यह free form pen tool, एक तरह स यह लैसर टूल जैसा ही है, यह जैसा कि इसके नाम से शोर हो रहा है, यह freely काम करेगा, आपने इसके उपर क्लिक करना है एक बार और इसको आप ऐसे ड्रैग करते जाएंगे, तो यह देखें, यह selection बना देगा, लेकिन यह इतना आपकी effective टूल नहीं है, main वही पहले वाला को यूज करें, उसके बार हमारे पास है add anchor point tool, delete anchor point tool, convert point tool, तो convert point tool को तुम देख चुके है, add point tool क्या करेगा, उसके बार मी मैं आपको बता दूँ, यहांते कोई file open कर लूँ, और कोई, for example, यह मैंने तस्वीर open कर ली, अब मैं इस लड़की की selection बनाना चाहता हूँ, मैं just close कर लेता हूँ, तो यह देखें, यह मैं selection बना रहा हूँ, ठीक है, अब यह देखें, अब ही मैं आपको बदाता हूँ कि इस काम कैसे इस्तमाल करेंगे, ठीक है, अब दोस्तों, आप देखें, यहां पर इस जगह के ऊपर यह जो बाल है, यह मारे बाहर की तरफ रह गए है, और जो selection है, वो अंदर की तरह है, अब मैं चाहता हूँ कि इसको मैं बाहर करूँ लेकिन यहां पर आपको पॉइंट है नहीं, तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं यहां से add anchor tool पे click करूँगा, और यहां पर anchor add करके, ठीक है, और इसके बाद, बस चस्ट यह, उसके बाद मैं pen tool select करूँगा, और यहां से मैं control enter करूँगा, तो मेरे पास वो selection आ जाएगी, मतलब कि add करने के लिए क्या होता है, तो आप, for example, अगर यहां पर मैं कोई इसको थोड़ा सा कर देना चाहता हूँ, तो यहां पर पहले मैं anchor add कर लूँगा, यह देखें, अगर anchor को add करके, छोड़के और उसको मैं दुबारा से करूँगा, तो मैं इसको जैसे मर्दी move कर सकता हूँ, ठीक है, और इसी तरह मैं यहां पर एक और anchor add कर लेता हूँ, और इसको add करके मैं उसको जिस तरह मर्दी, जिस मर्दी angle पर इस तरह से गुमा सकता हूँ, ठीक है, तो दोस्तों यह था हमारे पास add anchor, इसी तरह मारे पास delete anchor है, यह क्या करेगा, उसको खतम कर देगा, कोई भी अगर anchor point को आप खतम करना चाहते है, मैं यहां पर click करूंगा, यहां पर click करता हूँ, तो यह खतम करतेगा, ठीक है, उसके बाद convert point टूल, इसके बारे मैं आप बात कर चेका हूँ, यह हम बार बार use करते हैं, इसकी short की alt है, ठीक है, इसको हम इस तरह यूज करते हैं, यह देखें, अगर मैं यहां पर लाके इसको ऐसे curve करूंगा, यह देखें, तो यह चीज को मैं खतम करने के लिए, मैं यहां से alt को दबा के, इसको खतम कर सकता हूँ, और यह देखें, यहां पर नीचे को बन जाएगा, और मैं इसके ओपर लाके click करूंगा, तो यह खतम हो जाएगा, औ अगे लेकर चल सकता है उसके साथ दोस्तों मैं यहां से सब्सक्राइब पाइब तो देखें एक एरो में चेंज होगा यह अ कुल सा है यह हमारे पास इंटरेक्शन टूल है इंटरेक्शन टूल क्या करेंगा एक Bent ते कशनलोल थो या यह रेक्षिन टूल क मैं ऑना से इसे मनी को गुमा सकता हूं तो मैं इसको यह यांसा तो शहलु पर जा करूद्ध करोंगा तो जा इसके नागर मैं चाहता हूं है और इसको भी मूव करना चाहता हूं तो यहां से लागे कर दूपट करेंगा और यहां से लागे इसको मूव कर दूगा और मैं एक लाइदा से वीडियो बनाऊंगा इन दोनों टूल्स के उपर वो भी आप वहां से देख सकते हैं ठीक है उसके बाद दोस्तों आपको बाद चल गया ये चारो टूल्स पांचो टूल्स का एक दो ठीक है पांचो टूल्स के बारे मैं आपको पता चल गया कि इन सब अब मैं इसको बैक्राउंड चेंज करना चाहता हूं तो मैं पहले इसको थोड़ा सा मजीद नीचे तक इसको बढ़ा लेते हैं आगे अच्छे तवीके से हम इसको समझ सकें यह देखें यह बची की मैंने एक तस्वीर है इसकी मैंने सेलेक्शन बना ली अब मैं क्या करू तो मैं अब मैं चाहता हूं कि इसका बैक्राउंड चेंज कर दो ठीक है मैं आप एक यह स्को ग्राउंड आ ताके इसका जो फीदर है उसको मैं अभी कर देता हूँ बन करके या मैं अभी फीदर के बगार इसको प्लाई करता हूँ और यहां से कंट्रोल सी और कंट्रोल वी करता हूँ तो आप देखिए यहां पे एक लेयर बन गई ठीक है क्लाई मैं यहां पे यहां पे लाके मैं इसको कंट्रोल सी और कंट्रोल भी करता हूँ यह देखें ओछा हूं आ अभ इसको मैं उप कर देता हूं और आप पिक्चर को इसके ओपर लगाया और बैगरांट इसका चोशी इसका में चेंज गया है तो देखें साफ पता चल रहा है कि कई चीज लागे कहीं से कट करके इसको यहाँ पर ला इसी इमेज के अंदर जाके दुबारा से मैं वही सेलेक्शन बनाऊं ठीक है मैं दुबारा से करता हूँ यहां से एक न्यू लेयर बनाता हूँ तो दोस्तो आप ने देखा कि मैंने इसको एक पूरी सेलेक्शन बनाई हूँ उसके बाद मैं इसको यहां से लोक खतम करता हूँ और यहां से एक न्यू लेयर बना के उसको मैं कोई कलर दे दू लेयर को मैंने इसको ये color दे दिया उसके बाद मैं दबारा इसलिए पर वापिस आके अभी मैं just control enter करता हूँ अभी कोई feeder इसके उपर apply नहीं करता ठीक है अब मैं यहाँ से इसकी एक copy बना लेता हूँ Ctrl C और Ctrl V कर गई देखें यहाँ पर copy बन गी इसकी ठीक है लेकिन आप देखें कि अगर मैंने जब इसकी copy बनाई है तो यह साफ पता चल रहा है कि यह image कहीं से cut करके यहाँ पर लागे रखी गई है ठीक है अब मैं क्या करता हूँ अभी मैं वहाँ पर वापिस जाता हूँ ठीक है और इसके उपर मैं अब फीदर अपलाई करता हूँ ठीक है तो दोस्तों यह देखें मैंने इसके ओपर एक selection बना ली मैं यहाँ से एक new file मनाता हूँ और मैं चाहता हूँ कि इसको मैं background change कर रहूँ या मैं यहाँ से कोई और फाइल ओपन कर लेता हूँ ठीक है ज़ा कि मैं इसको ऐजा इसका background use कर सको for example मैं इसको open करता हूँ और इस image को पहले मैं बगएर फीदर के वहाँ पर जाके paste करता हूँ मैं इसको control एंटर करता हूँ भी फीदर अपलाई नहीं करता हूँ इसको यहाँ से control यहाँ से image edit में जाके copy करता हूँ जो selection है और यहाँ पिल जाके मैं इसको paste करता हूँ control V करता हूँ इसके बाद दोस्तों हम समयते हैं फीदर को फीदर क्या है फीदर बहुत यसान है वो मैं आपको एक example के तुरू समझाता हूँ for example यह देखे मैं image case को cut कर लेता हूँ यहाँ से पहले मैं इसका background चेंज करना चाहता हूँ मैं एक new file बना लेता हूँ ठीक है यह मैंने एक new file बना ली और उसके बाद में 12 image पे आके इसको यहाँ से pen tool यूज़ करके cut करता हूँ यह तो मैं अभी बज़ जल्दी में इसको cut कर रहा हूँ ताके मैं आपको बता सकूँ के इसका क्या feeder क्या है ठीक है ठीक है दोस्तो अब मैं इसको पहले बगएर feeder के यहाँ से करता हूँ control enter करके हम direct भी इसको selection कर सकते हैं लेकिन उसके अपर feeder apply नहीं होगा इसको मैं यहाँ से edit में जा के control copy करता हूँ और यहाँ पर लाके edit में जा के इसको यहाँ पेस्ट कर देता हूँ ठीक है यह मेरे पास यहाँ पेस्ट होगी अब मैं इसको transform करके वो next video में पढ़ेगी कि transform क्या है लेकिन अब ही मैं आपको उतादो control T करके हम इसको resize करके यहाँ पे ले आए है ठीक है और इसके बाद मैं इस layer को color दे देता हूँ तो दोस्तों अब हम बात करते हैं feeder की feeder बहुत ही एहम है इसके अंदर pen tool के अंदर मैं आपको उसको फ़र्दा प्रेक्टिकल पहले बता दूँ यह देखिए एक image है इसको मैंने पहले से select किया हुआ है और अभी मैं इसके पर feeder नहीं apply करता मैं जस्ट ड्रेक्टि इसको control enter करके selection को बनाता हूँ ठीक है control enter किया और इसके बाद मैं यहां से edit में जाके copy करता हूँ और यहां पे लाके इस image के अंदर edit में जाके यहां पे paste करता हूँ ठीक है यह paste नहीं हुआ मैं दोबारा वहां पे जाता हूँ यह selection है यहां से मैं edit में जाके इसको copy करता हूँ ठीक है और इस image में आके मैं इसको यहां पे paste करता हूँ तो image नहीं आ रही तो इसके बाद दोस्त हम बात करते हैं feeder की feeder जो के इसके अंदर एक एहम बहुत ही ऐहम function है ठीक है pen tool के अंदर हम इसका बहुत यूज करते हैं ताके फूर जास तो पर जब हम background change की बात कर रहे होते हैं किसी भी image की तो वह उसके अंदर बहुत ही जादा एहम होता है तो ताके वह हमें एक real effect दे तो देखते हैं हम अपनी example के तो for example यह मैंने selection बनाई है मैं बगार पहले feeder अपनी apply करता ड्रेक्टी इसको control enter करके control enter करके selection की उसके बाद edit में जाके मैं इसको यहां से copy करूँगा और यहां पर लाके मैं इसको edit में जाके paste कर देता हूँ ठीक है यह क्योंकि इमेज का size बड़ा है इसलिए मैं control T करके इसको पहले मैं थोड़ा छोटा कर लूँ उसके बाद यह देखे मैं यहां पर इसको apply कर रहा हूँ ठीक है इसको apply कर देते हैं मैं इसको यहां पर लागे छोड़ देता हम और enter करता हूँ और यहां पर आजिए ठीक है और इसके बाद दोस्तों मैं आप दुबारा वहीं पर जाता हूँ वो selection को दुबारा से मैं करता हूँ अब मैं इसके ओपर feeder apply करता हूँ feeder apply करने के लिए मैं यहां पर right click करूँगा और यह आप देख सकते हैं यह मारे पास option है make selection make selection के ओपर click करूँगा तो मुझे पूछ रहा कितना feeder radius रखना है मैं यहां पर रख देता हूँ जी 2 चलें अभी 2 है feeder radius है 2 उसके बाद मैं यहां पर ok करता हूँ और यह मैंने यहां से फिर edit में जाता हूँ और एक copy बना के वापिस यहां पर आके मैं इसमें edit में जाके पेस्ट करूँगा तो यह देखे मेरे पास एक copy बना की मैं Ctrl T करके इसको भी resize कर लेता हूँ यह देखें अब की बार में और पहले वाली में आप खुदी फरक देखिएगा यह देखें अब मैं एक और वहां से पिक्चर ले जाता हूँ जिसके अंदर फीदर जो है वह इससे भी ज्यादा होगा यहनि के मैं वापिस जाता हूँ Ctrl Alt Z करके मैं यहां से मेक स्लेक्शन करके और यहां से फीदर सेक्ट कर लेता हूँ जी 5 5 करके इसको OK करता हूँ और इसके बाद Edit में जाके Copy और यहां पर लागे इसको पेस्ट करता हूँ तो अब क्या फरक आएगा तो इसको भी Ctrl T करके Resize कर लेते हैं पहले तो दोस्तों आप खुदी देख सकते हैं कि तीनों Images के अंदर कितना फरक है फरक कहां से आपको ज्यादा मख्लूम होगा अगर आप बाजों के करीब से देखें तो यह वाली पहले यह वाली बगहर फीदर के इमेज देखें तो यह लाग साफ पता चल रहा है कि यह इमेज उसे कहीं से कट करके लाके यहान पर पेस्ट कर और इने लेकिन जैसे जैसे फीदर दें बड़ता जा रहा है यह पता चलाया कि इमेज कि जैसा के बैकड़ाउं इमेज काई पार्ट कुछ इस तरह से मलूम हो रहा है यानि कि हम इसमें रियाल्टी क्रेट करने के लिए चीजों को चीजों के अंदर से फॉर इसेंपल बैकड़ाउंड और जो हम चीजों के पर पेस्ट कर रहे हैं लाके कोपी करके उन दोनों में एक कोनेक्शन मनाने के लिए फीदर को अपलाई करते हैं और फीदर हम लेमेज के मताबिक की क्वालिटी के मताबिक अपलाई करना होता है यह इस में यूस केắm अगर आप और आप वार्मो अब इसके फीदर को अप्लाई करके दिखाऊं तो आपको पता चलेगा यह देखें अभी मैं इसको च्रॉल एंटर करके यहां से च्रॉल सी और च्रॉल वी करता हूं तो दोस्तों अब हम बात करते हैं फीदर की फीदर जोगे इंतहाई इंपोर्टेंट है इसके अंदर फीदर का क्या इस्तमाल है वो मैं आपको एक न्यू फाइल ओपन करके उसके अंदर पताने की कोशिश करता हूं ठीक है फॉर एक्जेंपल मैं यह इमेज ओपन कर लेता हूं ठीक है और मैं इसको यहां से कट करता हूं पेंट टूल की मदद से इसको कट कर लिया और इसके बार यह इसे को एक्स्क्लूढ भी करता हूं इसको मैंने एक्स्क्रूड कर दिया ठीक है उसके बाद अभी मैं आपको बग़हर फीदर के इसको करके दिखाता हूँ यानि बगार कीदर के अगर आप करना चाहते हैं जस्ट कंट्रोल एंटर कर दें तो सेलेक्शन बन जाएगी उसके बाद मैं यहाँ पर एडिट में जाता हूँ इसको यहाँ से कोपी करता हूँ और अपनी जो इमेज है वहाँ पर लाके इसको मैं सेव करता हूँ एडिट में जाके यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा तो यहाँ पर इमेज आजेगी उसके बाद कंट्रोल टी करके मैं इसका साइज जो है वो थोड़ा कम कर देता हूँ इसके बाद दोस्तों पिर दुबाद है यहां पर इसी इमेज पेद वापीस आता हूँ और यहां से अब मैं यहां पे शीर फीदव्य आपलाई करता हूँ सब्सक्राइब करने के लिए Mich 가 energized क्लिक करऊगा उसके बाहन यहां पर एक senior में इसको कड़िक करूगा तो यहां से मैं इसका फीदर सेट कर सकता हूँ फीडर यो इमज की क्वाइटि के मताबिक होता है प्रिजहां मैं यहां फेट उपलाई करताओं और इसको से ओके करके कि देखे सेलेक्शन बन गी एडिट में जाके फिर कॉपी किया और यहां पर लाके इसको फिर मैं पेस्ट कर दूगा और कंट्रोल टी करके इसको थोड़ा सा मैं चोटा कर दूगा ठीक है उसके बाद मैं पिर दुबारा से उसी मेज पे जाता हूँ और यहां से अब मैं फीदर को फाइब करके देखता हूं तो क्या एफएक्ट आएगा में एक सेलेक्ष्छन उसके बाद फीदर को चिया 5 और यहां से किया ओके और एडिट अपी और वही इमेज पर लाके इसको फेस्ट कर लेते हैं Ctrl-T करके इसको रिसाइज कर लेते हैं ताके फरक को अच्छे तरीके से देख सके तो दोस्तो आप खुद बाखुद देख सकते हैं जो पहली इमेज है जिसके अंदर फीदर अप्लाई नहीं हुआ उसमें साफ पता चल रहा है खास तो पर यह देखें जो वाइट फाइट नजर आ रहा है साइट से कटिंग इसमें पता चल रहा है कि यह जैसा कि इमेज जो है वह कहीं से कट करके लाके यहां पर पेस्ट की गई है इसी तरह अगर हम मजीद आगे हैं यहां पर मेरा फीदर दो था तो देखें वह इमेज जो है वह कॉर्णर से ऐसे लग रहा है जैसे पिछली इमेज का उसका पार्ट है ठीक है क्योंकि अभी इसमें बैगराउंड जो इमेज है इसके अंदर मर्च होती मलूम हो रही है यानि उसका ही पार्ट एक तरह से मलूम हो रही है तो फोटो शाप के अंदर जो फीदर है वो बड़ा ही इंपोर्ट है नहीं खास तो पर जब हम बैगराउंड रिमूविंग की बात करते हैं तो यह कह क करते हैं दो इमेज के दरमयान एक अच्छा कोनेक्शन बना देता है ठीक है अगा इसके बाद दोस्तों हमारे पास जो नेक्स्ट ऑप्शन है वह है अब दोनों ऑप्शन के अंदर ही शेप की तो शेप क्या काम करता है यह जैसा कि इसके नाम से शो हो रहा है तो जस्त मैं मैं मैं से नंगेए लिए इस नूव्वाईल कि अंदर मैं क्या करना चाहता हूं कि यहां से मैंने शैप असी कर लिए अर यहां से इसके साथ कोई भी शैप बना सकता हूं यह देखें cathedral की मदद से यहां पर कोई भी शेप बनाई जा सकता है ठीक है जैसे मैं ंचरव को तो यहां up कहा सकता हो नर्ड है आप्सकर पेस्ट करता हो यह तो इसके दर नगा यहां से क्लिक रूइच अब फिर नहीं यहां से नर्ड कर सकता हो यहां से ब्लैक कर सकता हूं झाला कर शकसा कि रिजिए करते हैं 2 यहां से कोई भी पैने season तो आपको बादर इसमें फिल कर देता हूं उसके बार यह स्टोक्स आ जाती है इसकी बांडरी इस पर कौन सा कलर रखना चाहते हैं यहां पर ब्लैक कर देता हूं तो यह देखें ब्लैक कलर आजेगा ओशना जाता हूं उसके लावर आगर मैं चाहता हूं कि इसकी ठाइन और यहां और जेगा है यहां से यूज कर सकता हूं ठीक है अभी मदेश्टोग को कर देता हूं कि उसके बाद स्टॉक कि यहां से आप उसकी मुट़ाइ को भी कर रिbeth कर सकते हैं यहांसे इंधू यहां से बनाई जा सकती है ठीक है मैं इसमें अब यह वाला कलर फिल कर देता हम फॉर एक्जेम्पल मैं इसमें यह वाला कलर फिल कर दूँ ठीक है और उसके बाद मैं यहां से कोई कोपी बना के इस शेप की मैं यहां से कंट्रोल जे के साथ कोपी बना के यह देखें और अब इसको लेयर का मैं जो कलर है वह थोड़ा लाइट कर देता हूं यहां पर ले आता हूं अब मैं देखें काट्रोल टी करके इसको जैसे आगे की तरफ ड्रैग करूंगा तो देखें एक लाइदा ही फरक इसका मदूँ होगा अब मैं इस शेप को नीचे कर देता हूं तो यह देखें आप इस तरह के एफेक्ट भी क्रेट कर सकते हैं इस पैंट टूल की मदद से चाहिए और इसके कलर चेंज कर सकते हैं और इसके आपर मुख्यव तरह के टास्क परफॉर्म कर सकते हैं ठीक है तो यह जो पैंट टूल के अंदर जो शेप टूल है उसका आपको काम बताया ठीक है उसकी बगारा फिल बगारा को भी कंट्रोल किया जा सकता है यहां से ठीक सब्सक्राइब करेंगे तो यहां से हम सबसे पहले पर टूल को स्लेक्ट करेंगे और यह देखे मैं यहां पर इसके साथ कोई भी शेप कर सकता हूँ ठीक है कोई भी कि अर 50 धियाहां से क्रिएट की जा सकती है ज़ेस के पर आप पूल करेंगे और यहां से शेपस बन जाएंगे क क्रिक है via उसके बाहर आप आप और प्र फिल में आके यहांपर कोई भी काल्रा कर सकते हो इसको पर यहां से परहेंगे यह जान्वे यह gradient के ओपर क्लिक करेंगे तो यहां से अपको भी यहां पर gradient apply कर सकते हैं उसकी पूरी settings यहां पर मुजूद है और यह हम पहले कर चुके हैं ग्रेडियन के बारे में पहले पिछली वीडियो में देख चुके हैं उसके बाद अगर आप यह नन के उपर क्लिक करेंगे तो वह बिल्कुल एम्टी हो जाएगा आप यहांसे कोई भीजtes पीटbroken अप्लाइब कर सकते लिए सेडिंग जाके कोई और पैटन भी ला सकते हैं और यहांसे किसी पैटर्ण भीज़िए अप्लाई कर सकते हैं उसके इसके साथ ही हमारे पास ओप्जिना स्टों की स्टोंकि स्टोंक यानि उसकी बाउंडरी मैं यहां से कोई और कलर फिल करके इस ट्रोक यानि उसकी बाउंडरी स्ट्रोक में भी आप मुतिन तरह की कलर्स अप्लाई कर सकते हैं अभी ब्लैक कलर अप्लाई किया तो वह कैसा लगेगा यह देखें यह ब्लैक उसकी बाउंडरी ब्लैक होगी उसके लावा आप यहां से बाउंडरी को उसकी जो है वो विट को यहां से चेंज कर सकते हैं ठीक है यह आप इसकी विट यहां से अप्लाई कर सकते हैं इसके अपर ठीक है इसके बाद हमारे पास यहां से यह हम इसको डोटीड या किसी भी दूसरी शेप की हम यहां से स्लेक्ट कर सकते हैं ठीक है और स्टोक को यहां से नन भी कर सकते हैं ठीक है और इसके लावा यहां से विट और हाइट वगारा को भी कंट्रोल किया जा सकता है इसके बाद मैंने आप इसके अंदर मुख्री जरा कि इसको देखें डिजाइन बना सकते हैं शेप टूल को यूज करके क्योंकि से एक लेर बन जाती है और आप उस लेर को यूस करके किसी आई से कब कर सकते हैं यहां से किसी और कमपी के साथ ठीक है और इसके बार मैं कोपी बना लो डार आंद आगे और वुजय करके और उसका कलर इसमें क्रियेट होगा मैं इसको कंट्रोल टी करके अब मैं इसको आगी की तरफ लाँगा तो यह देखें आप कि एक बड़ा ही खुबसूरत इसमें क्रियेट हो गया मतलब कि आप इस तरह से इसके मुझली तरह के डिजाइन पना सकते हैं अपने जो वैप पेजिस बैंडर विद्व पर इसके में इस चीजों में इस चुब का जो है शेप के साथ बहुत ज्यादा इस्त्वाल होता है पैंड टूल की मदर से फोटो शाप के अंदर जो जातर शेप से बनाए जाती है तो दोस्तों अभी तक मैं आपको पैंड टूल के बारे वें तकरीपन तिमाम च आपको कोई भी क्वेस्चन है तो आप कोमेंट में पूछ सकते हैं उमीद है कि आपको समझ आई होगी थैक्क्यू वारी मच फूर वाचिंग अलाफिस